आज की इस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं, यदि प्रॉपर्टी का जो पांच डॉक्यूमेंट हम बताने जा रहे हैं, इस पांचों डॉक्यूमेंट में से कम से कम एक भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो ऐसे स्थिति में आपका रजिस्ट्री तो कैंसिल हो ही सकता है, साथ ही साथ वो ज़मीन कोई भी व्यक्ति ले सकता है, कोई भी व्यक्ति उस पर दावा कर सकता है, तो आप कोर्ट में ये सिद्ध नहीं कर पाएंगे कि ये प्रॉपर्टी आप ही का था। ठीक है, तो जो पांच डॉक्यूमेंट के बारे में हम बताने जा रहे हैं, तो ये पांचों डॉक्यूमेंट के बारे में आप ध्यान से सुन लीजिए। यदि ये पांचों डॉक्यूमेंट से कोई भी डॉक्यूमेंट, कम से कम एक डॉक्यूमेंट आपके पास होना ही होना चाहिए। यदि नहीं है तो काफ़ी आप मुश्किल में फंस सकते हैं। तो ये डॉक्यूमेंट नहीं है तो कैसे बनेगा, इस विषय पर भी हम वीडियो के आखिरी में बात कर लेंगे, तो आप वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिए। सबसे पहला होता है सेल डीड। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, सेल डीड इसी को कहते हैं। ये रजिस्ट्री ऑफिस के द्वारा तैयार किया जाता है। हालांकि इसको जब रजिस्ट्री करवा दिया जाता है सेल डीड को, तब इसका वैलिडिटी होता है। ठीक है, पहले इस पे जो है मतलब लिखा जाता है, जैसे आप देख रहे हैं साइड में लिखा हुआ है। इसके बाद इसको जो है मतलब ये डीड को रजिस्ट्री करवाया जाता है रजिस्ट्री ऑफिस के द्वारा, तब ये तैयार किया जाता है। जब कोई व्यक्ति से आप ज़मीन खरीदते हैं, तो मान लीजिए जैसे आप कोई ए व्यक्ति का के नाम से कोई प्रॉपर्टी है और आप खरीदने जा रहे हैं, तो आपके नाम से जो ज़मीन होगा, ठीक है, तो उसको मतलब रजिस्ट्री के द्वारा आपके नाम से ट्रांसफ़र करवाया जाएगा रजिस्ट्री ऑफिस के द्वारा। जब भी आप कोई सेल करते हैं, मतलब कोई ज़मीन खरीदते हैं पैसा देके, तब ये सेल डीड तैयार करवाया जाता है, जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। नेक्स्ट होता है गिफ्ट डीड। दो नंबर में गिफ्ट डीड है। यदि सेल डीड आपके पास है तो आप उस प्रॉपर्टी का हंड्रेड परसेंट ओनर है, कोई भी व्यक्ति उस प्रॉपर्टी पर न तो दावा कर सकता है, न ही वो जमीन आपसे कोई छीन सकता है। यदि कोई दावा भी करता है कोर्ट में, तो ऐसी स्थिति में आप सेल डीड दिखाएंगे तो ये प्रॉपर्टी आपके हक में हो जाएगा। हालांकि सेल डीड के बाद नेक्स्ट चरण होता है मोटेशन का, दाखिल खारिज का। यदि आप दाखिल खारिज करवा लेंगे तो उसके बाद जो है लगान रसीद निर्गत होगा। ठीक है, इतना काम करवाना पड़ता है सेल डीड करवाने के बाद। हालांकि जो हम पांचों पॉइंट आपको बताएंगे, ये पांचों पॉइंट के बाद आपको मोटेशन करवाना होगा। मोटेशन का हिंदी होता है दाखिल खारिज। दाखिल खारिज करवा के लगान रसीद निर्गत करवाना ही होगा। तो अब जो नेक्स्ट वाला पॉइंट हम बोलेंगे उसमें हम दाखिल खारिज का बात शामिल नहीं करेंगे, आप समझ जाइएगा। ठीक है, तो एक नंबर का आप समझ गए सेल डीड। दो नंबर में होता है गिफ्ट डीड। अब गिफ्ट डीड क्या होता है, मान लीजिए यदि कोई व्यक्ति आपको गिफ्ट में कुछ सामान देता है, उसी प्रकार से गिफ्ट में आपको मतलब प्रॉपर्टी भी दे सकता है। तो जब कोई व्यक्ति जमीन आपको कोई जमीन जायदाद गिफ्ट में देता है तो वहाँ पे गिफ्ट डीड बनाया जाता है, सेल डीड नहीं बनाया जाता है। क्योंकि सेल डीड का मतलब होता है कि पैसा लेके बेचना, ठीक है, और गिफ्ट डीड का मतलब होता है कि गिफ्ट करना बिना पैसा का। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में यदि कोई गिफ्ट देता है आपको प्रॉपर्टी, तो वहाँ पे गिफ्ट डीड तैयार किया जाता है, यानी कि दान पत्र तैयार किया जाता है। तो दान पत्र तैयार करवाने के बाद भी इसका रजिस्ट्री किया जाता है, मतलब रजिस्ट्रेशन किया जाता है गिफ्ट डीड का। और रजिस्ट्रेशन करने के बाद जो है नेक्स्ट प्रोसेस हो जाता है मोटेशन का, दाखिल खारिज का। तो ये सब आप करवा सकते हैं। उसके बाद लगान रसीद निर्गत होगा तो आप हंड्रेड परसेंट उसका ओनर बन जाते हैं। तीसरा में है रिलीज डीड। अब ये रिलीज डीड क्या होता है, मान लीजिए जैसे आप एक भाई है और एक बहन बहन है, ठीक है, और मान लीजिए पचास डिसमिल कोई प्रॉपर्टी है, तो वो पचास डिसमिल प्रॉपर्टी में बहन का भी हिस्सा है ठीक है। और मान लीजिए यदि 50 डिसमिल प्रॉपर्टी ही आपका मतलब कब्जा में है, मतलब बहन हिस्सा नहीं ली है, मौखिक तौर पे आपको छोड़ दिया है, कोई हिस्सा वो नहीं ली है, बहन का शादी हो गया है, तो ऐसे स्थिति में यदि वो 50 डिसमिल आप कोई घर उर बनाते हैं, हो सकता है बाद में जो आपका बहन है, जो सिस्टर है, वो उस पर दवा कर दे कि 25 डिसमिल मेरा भी है, और उस 25 डिसमिल आप घर भी बना चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में आप काफ़ी मुसीबत में फंस सकते हैं, क्योंकि घर में काफ़ी ज़्यादा पूंजी लगता है घर बनवाने में, ठीक है। तो इसलिए जो है बहन से खास तौर पे ये करवाया जाता है रिलीज Deed. भाई भी कर सकता है, कोई मतलब परेशानी की बात नहीं है। यदि कोई प्रॉपर्टी में भाई को हिस्सा नहीं चाहिए, जैसे मान लीजिए 50 डिसमिल ज़मीन का मैंने एग्जाम्पल लिया, उसमें आपका सिस्टर का भी हिस्सा है और सिस्टर चाहता है कि हम ये हिस्सा ना लेंगे, मतलब भाई को ही छोड़ देंगे, तो ऐसी स्थिति में बहन के द्वारा वहाँ रिलीज Deed किया जाएगा, यानी कि हक त्याग रजिस्ट्री उसको कहते हैं, ठीक है। बहन के द्वारा ये मतलब दिया जाएगा, हक त्याग रजिस्ट्री करवाया जाएगा। तो हक त्याग यदि रजिस्ट्री करवा दिया गया है, मतलब कर देगी बहन, तो ऐसे स्थिति में उस प्रॉपर्टी का आप 100% ओनर बन जाएंगे, 100% प्रॉपर्टी का, यानी कि 50 डिसमिल का आप ओनर बन जाएंगे। नहीं तो एक भाई और एक बहन में 25-25 डिसमिल बंट जाएगा दो में, ठीक है। लेकिन यदि उससे रिलीज Deed तैयार करवा लेंगे तो आप पूरा का मतलब 100% ओनर बन सकते हैं। तो ये रिलीज Deed होना चाहिए। रिलीज Deed होने के बाद जो है उस प्रॉपर्टी का आप म्यूटेशन वगैरह करवा सकते हैं, लगान रसीद निर्गत करवा सकते हैं। नेक्स्ट होता है पार्टीशन Deed. अब पार्टीशन Deed क्या होता है, ये भाई के बीच जो बंटवारा किया जाता है उसी को हम लोग पार्टीशन Deed कहते हैं। इस विषय पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है, तो आप अधिक जानकारी के लिए मेरा प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं कि पार्टीशन Deed कैसे होता है। हालांकि पार्टीशन Deed का मतलब होता है कि मतलब भाई के बीच जो बंटवारा किया जाता है, तो ये बंटवारा भी कई प्रकार का होता है और सबसे आसान है ये मतलब पार्टीशन Deed तैयार करवाना। इस विषय पर हम पहले वीडियो बना दिए हैं और मात्र एक सौ रुपये में आप लोग पार्टीशन Deed करवा सकते हैं। यानी कि मतलब तीन तरह का बंटवारा होता है, ये तीनों बंटवारा के विषय में हम सेपरेट वीडियो बना दिए हैं, तो आप मेरा वो वाला वीडियो जाके देख सकते हैं अधिक जानकारी के लिए। और पांचवा नंबर का है will Deed, यानी कि वसीयत। अब वसीयत क्या होता है, मान लीजिए आप कोई व्यक्ति का देखभाल कर रहे हैं, किसी का केयर कर रहे हैं और उसके नाम से जो प्रॉपर्टी है वो आपको चाहता है कि वसीयत कर देने, ठीक है, तो वो आदमी आपको वसीयत कर सकता है। और वसीयत जो है सादा पेपर पे ही किया जा सकता है, मतलब इसका कोई ज़रूरी नहीं है कि रजिस्ट्री ऑफिस ही जाना पड़े, ठीक है। तो यदि कोई व्यक्ति से आप विल करवा लेते हैं, will English शब्द है, इसका हिंदी होता है वसीयत, तो यदि वसीयत करवा लेते हैं तो इसमें फ़ायदा ये होता है कि जो व्यक्ति से आपने वसीयत करवाया, मान लीजिए कोई ए नाम का कोई व्यक्ति है, उसके नाम से दस डिसमिल कोई ज़मीन है, ठीक है, और आपको वो दस डिसमिल ज़मीन वसीयत कर देता है ए, तो जब तक ए जीवित है तब तक वो दस डिसमिल ज़मीन जो आपको वसीयत किया गया है उस पर आप कब्जा नहीं कर सकते हैं, मतलब आप उसका ओनर नहीं बन सकते हैं। कब तक? जब तक कि ए जीवित है। जीवित यदि नहीं है ए, ठीक है, यानी कि मृत्यु के बाद ही उस वसीयत का जो है मतलब वैलिडिटी होता है, खास करके मतलब वसीयत वाला ज़मीन पर आप कब्जा कर सकते हैं। यानी कि जीते जी आप कब्जा नहीं कर सकते हैं। जब तक वो ओनर जीवित है तब तक जो वसीयत में आपको प्रॉपर्टी मिला है उस पर आप कब्जा नहीं कर सकते हैं। तो मरने के बाद जो है जो व्यक्ति का देहांत हो जाता है, ठीक है, तो उसके बाद जो है वो वसीयत आपके नाम से मतलब उसको आप जो है रजिस्ट्री करवा सकते हैं। यदि सदा पेपर पे भी किया गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप रजिस्ट्री करवा सकते हैं और उसके बाद उसको आप मोटेशन में डाल सकते हैं और दाखिल खारिज करवा सकते हैं। बहुत व्यक्ति जो है विल यानी कि वसीयत का जो है रजिस्ट्री करवा लेता है, रजिस्टर करवा लेता है, वो ज़्यादा जो है पावरफुल हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में आप भी यदि आपको कोई व्यक्ति विल कर रहा है और आप उसको रजिस्ट्री करवा लेते हैं, मतलब रजिस्टर करवा लेते हैं, तो वो काफ़ी पावरफुल डॉक्यूमेंट बन जाता है। हालांकि सादा पेपर पर भी जो बना हुआ है वसीयत तो वो भी वैलिड होगा, लेकिन रजिस्ट्री रजिस्टर्ड किया हुआ दस्तावेज की तुलना में उसका वैल्यू कुछ कम हो जाएगा, ठीक है। और यदि आप सादा पेपर पे ही वसीयत करा के छोड़ दिए हैं, उसको रजिस्ट्री वगैरह नहीं करवाए हैं, ठीक है, तो आपको हम सलाह देंगे कि आप रजिस्ट्री जरूर करवा लें ताकि आपको भविष्य में कोई दिक्कत ना हो। ज़मीन का जो पांच मुख्य डॉक्यूमेंट होता है वो मुख्य डॉक्यूमेंट के बारे में मैंने बताने का पूरा पूरा प्रयास किया। फिर भी यदि आपके मन में कोई प्रश्न हो, कुछ क्वेश्चन हो, तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Will deed कैसे तैयार किया जाता है, वसीयत कैसे तैयार किया जाता है, इसको रजिस्ट्री कैसे करवाया जाता है, मोटेशन कैसे करवाया जाता है, पार्टीशन डीड कैसे तैयार किया जाता है, ये सभी टॉपिक पर हम पहले वीडियो बना के अपलोड कर दिए हैं। तो अधिक जानकारी के लिए आप मेरा चैनल को विजिट कर सकते हैं और अधिक से अधिक वीडियो देख सकते हैं।